Hello students, welcome back to the fourth part of introduction to international business. तो सो फार के टॉपिक आई होप आपने रिकॉल कर लिए होंगे, आपने अच्छे से पढ़ लिए होंगे। अज्यूमिंग दैट आज के वीडियो में हम क्या बात करने वाले हैं, जैसा कि मैंने आपको स्टूडेंट्स पहले ही क्लियर किया था कि हमें यह समझना बहुत जरूरी है इंटरनेशनल बिजनेस के फायदे, नुकसान, cultural values, economic differences, social differences, मतलब जियोलॉजिकल डिफरेंसेस, सब ठीक है, लेकिन इंटरनेशनल बिजनेस हम करेंगे कैसे? तो आज के लेक्चर में हम बात करेंगे कि कौन-कौन से तरीके हैं जिनके थ्रू अगर आप अपना कोई भी बिजनेस इंटरनेशनल लेवल पे स्केल करना चाहते हैं तो वो कैसे कर सकते हैं। And students, I am damn sure कि कुछ तरीके तो ऑलरेडी आप सुन भी चुके होंगे, जानते भी होंगे, बट यही है कि जस्ट पॉइंट्स के थ्रू जब हम पढ़ना शुरू करेंगे तो वो थोड़ा ज्यादा आपको क्या हो जाएगा, हाईलाइट हो जाएगा। ठीक है, तो चलो बात करते हैं। तो जैसा कि हमें दिया हुआ है modes of entry into international business, और ये स्लाइड आपको बता रही है, एक ब्रीफ आइडिया दे रही है कि कौन-कौन से तरीके से आप अपना बिजनेस इंटरनेशनल लेवल पे कर सकते हो। तो जैसा कि हमें दिया हुआ है कि इंटरनेशनल बिजनेस करने के लिए आपने क्या करना है, तीन तरीके से करेंगे। कैसे करेंगे, क्या-क्या मोड आपको दिया हुआ है। ओह, पेन ले लूं। तो अगर मैं मोड्स की बात करूं तो वो मोड्स में आपसे कह रहा है, कलर चेंज और दिख जाएगा आपको ज्यादा। हाँ जी, तो अगर हम मोड्स की बात करें तो वो कह रहा है कि पहला होता है जिसमें तुम्हें मेन होता है ट्रेड रिलेटेड, कि तुम्हें अपने धंधे से मतलब है, लाइक तुम ट्रेड के लिए ही कर रहे हो, दैट्स इट। दूसरे कुछ बिजनेस है जिसमें तुम कॉन्ट्रैक्ट के बेसिस पे काम करना पसंद करते हो, और तीसरे कुछ बेसिस है जिसमें तुम इन्वेस्टमेंट के थ्रू काम करना पसंद करते हो। देखो स्टूडेंट, इन्वेस्टमेंट भी और बिजनेस की बात में कहूँ तो बहुत तरीके के बिजनेस होते हैं ना भाई, ऐसा ना कि बिजनेस को एक ही तरीके, कुछ बिजनेस होते हैं जैसे कि मान लो जिसमें मैं एक्टिवली काम करूंगा, मुझे पूरा टाइम काम करना है, सुबह जाना है, फैक्ट्री खोलनी है, शॉप खोलनी है, बैठना है। कुछ बिजनेस ऐसे होते हैं जिसमें तुम क्या करते हो, इन्वेस्टमेंट करके बैठ जाते हो और तुम रिटर्न्स एक्सपेक्ट करते हो, राइट। इसी तरीके से दिए हुए हैं कि अगर आप मोड्स की बात करें तो ट्रेड रिलेटेड हो सकता है, कॉन्ट्रैक्ट रिलेटेड हो सकता है, एंड एट लास्ट क्या हो सकता है, इन्वेस्टमेंट रिलेटेड। तो वन बाय वन हम बात करेंगे स्टूडेंट, डिस्कशन करेंगे कि क्या-क्या तरीके हैं जिनसे कि आप इंटरनेशनल बिजनेस करेंगे। चलो।
तो ट्रेड रिलेटेड में दे रखा है एक्सपोर्टिंग और दूसरा ऑप्शन दे रखा है काउंटर ट्रेड। कॉन्ट्रैक्चुअल रिलेटेड में हमें दे रखा है turnkey contracting, management contracting, licensing, franchising and leasing है। और इन्वेस्टमेंट रिलेटेड हमें दे रखा है जॉइंट वेंचर्स और होली ओन्ड सब्सिडी। तो ये तरीका है जिससे कि आप एक इंटरनेशनल बिजनेस में एंट्री ले सकते हैं। चलो, तो सबसे पहले स्टूडेंट हम बात करेंगे एक्सपोर्टिंग की, क्योंकि देखो मैंने अभी आपसे क्या कहा था कि इसमें बहुत से ऐसे टाइप्स आएंगे जो आप ऑलरेडी जानते हैं, ऑलरेडी आप पढ़ चुके हैं, कहीं ना कहीं उसके बारे में सुन चुके हैं। तो एक्सपोर्टिंग के बारे में मुझे ज्यादा आपको एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है। आप कोई भी सामान बनाते हैं और आपका सामान की क्वालिटी अच्छी है, आपको सिर्फ करना यह है कि जिस भी कंट्री को आप टारगेट करना चाहते हैं तो उनकी पॉलिसी को पढ़ लो कि उनकी एक्सपोर्ट से रिलेटेड क्या पॉलिसी है। मतलब क्योंकि कई बार क्या होता है स्टूडेंट, जो अलग-अलग कंट्रीज होती हैं उनके अपने अपने ट्रेड, मतलब उन्होंने अपने एक फॉरेन ट्रेड को लेकर के अपने एग्रीमेंट्स बना रखे होते हैं, उनकी अपनी पॉलिसीज होती है कि एक साल में हम किसी दूसरे देश से इतना ही सामान मंगाएंगे, ये पॉलिसी हो सकती है, या फिर अगर तुम इस तरीके का सामान मंगाओगे तो तुम्हें इतना टैक्स देना पड़ेगा। जैसे एक एग्जाम्पल है, इंपोर्ट की बात करो इंडिया के, ताकि आप समझ पाओ। जैसे इंडिया कहता है कि अगर आप किसी भी तरीके का कैपिटल गुड्स मंगाएंगे, कैपिटल गुड्स का मतलब होता है एडवांस मशीनरीज, तो इंडिया कहता है कि मैं आपसे कोई टैक्स टैरिफ नहीं लूंगा। क्यों? क्योंकि इंडिया को ये बहुत अच्छे से पता है कि अगर हमारे देश में जितने ज्यादा कैपिटल गुड्स आएंगे, मतलब जितनी ज्यादा मशीन्स आएंगी, हमारी कंट्री की प्रोडक्टिव कैपेसिटी जो है वो उतनी ज्यादा बढ़ेगी। और अगर हमारी कंट्री की प्रोडक्टिव कैपेसिटी बढ़ेगी तो ये कंट्री के लिए एक पॉजिटिव साइन है। तो ऐसे ही दुनिया के हर देश ने अपनी कंट्री के हित में सोचते हुए, वेलफेयर को सोचते हुए पॉलिसीज को डिजाइन डेवलप किया है। तो अगर हम एक्सपोर्टिंग की बात करें तो एक्सपोर्टिंग बहुत सिंपल सा तरीका होता है that you want to sell your items globally, just you need to check with their requirements के उनकी रिक्वायरमेंट्स उस पर्टिकुलर चीज को लेके क्या है। क्योंकि मैंने इंपोर्ट और एक्सपोर्ट क्लियर कर दिया तो मैं एक वर्ड आपको और क्लियर करना चाहता हूं, which is called entrepot. Hopefully आप में से बहुत से स्टूडेंट्स को पता होगा, लेकिन बहुत से स्टूडेंट भूल भी गए होंगे। एंटरपोर्ट स्टूडेंट इंटरनेशनल ट्रेड का ही एक पार्ट होता है। एक्सपोर्ट आप समझते हैं कि आप अपने देश में सामान बना रहे हैं और आप दूसरे देशों में बेचना चाहते हैं।
इंपोर्ट आप समझते हैं कि आप दूसरे किसी देश का सामान बना हुआ जो आपको आपके देश में अवेलेबल नहीं हो पा रहा है तो वो आप मंगाना चाहते हैं। एंटरपोर्ट का मतलब है एक देश से सामान मंगाना और उस सामान को दूसरे देश में बेच देना, उसे बोलते हैं एंटर। ठीक है, तो इसका मतलब स्टूडेंट हमारे पास सबसे पहले क्या आता है, एक्सपोर्टिंग की बात कर लेते हैं। तो एक्सपोर्टिंग में हमने क्लियर कर लिया, अब हम जरा इसके फायदे नुकसान जो भी है उसके बारे में एक बार डिटेल में देखते हैं क्या है। चलो, तो exporting refers to the process of selling domestically produced products to foreign countries. बिल्कुल ठीक बात है। इट इन्वॉल्व्स चेकिंग। अब देखो ये चीज मैं आपसे कह रहा था ना कि हमें को कुछ चीजें हैं जो हमें बहुत ध्यान रखनी है, ठीक है, और वो क्या है, वो ये रहा, export policies of the foreign country as well as the import policies of the home country. भाई तुम एक्सपोर्ट कर रहे हो और तुम, क्योंकि जब तुम एक्सपोर्ट करोगे तो कुछ सामान तुम्हें मंगाना पड़ेगा, तो भाई तुम ये चीजें देख लो, क्योंकि आपको देखना पड़ेगा कि उन दोनों देशों के बीच में ट्रेड एग्रीमेंट जो है वो क्या कहते हैं, उसके अकॉर्डिंग तुम करो। अब जैसे कि यहाँ पे देखो दे रखा है, many countries restrict the price as well as quantity of exported goods to their countries, कि भाई तुम जो सामान बेच रहे हो और जितनी क्वांटिटी बेच रहे हो उससे बहुत मैटर करेगा। जैसे इंडिया ने अभी 2023 में जब पूरे वर्ल्ड में ऐसे सिनेरियो हो गए थे कि भाई ये अटैक हो रहा है वो अटैक हो रहा है, तो कुछ टाइम के लिए इंडिया ने क्या किया था, अपना जो राइस का एक्सपोर्ट है वो रोक दिया था। क्लियर कहा था कोई भी राइस का एक्सपोर्ट नहीं करेगा, क्योंकि पहले we want to fulfil the domestic requirements. अगर डोमेस्टिक रिक्वायरमेंट पूरी हो जाएँगी तो उसके बाद हम बात करेंगे एक्सपोर्ट्स की। तो that is how it works. So आगे, an exporter need to be aware about it, otherwise it will be it will be a legal issue. Export can be done in two ways, directly by company और indirectly through intermediaries such as export trading companies और एक्सपोर्ट हाउसेस। देखो क्या होता है, आ, ये मैं आपको समझाता हूँ और आप अभी एक सेकंड में इसको रिलेट कर भी पाओगे। यार मेरे को कोई सामान बेचना है और बहुत दिक्कत आ रही है क्योंकि मेरे को सामान बेचने के लिए एक्सपोर्ट इंपोर्ट लाइसेंस लेना पड़ेगा और भी बहुत सारी चीजें करनी पड़ेंगी और मैं इतना ज्यादा कॉम्प्लेक्सिटीज में पढ़ना नहीं चाहता। तो what I can do student, मैं आपको एक बात बताता हूँ। देखो ये देखो जो चीज मैं आपको बता रहा हूँ ना, देखो मैं जो जो बोल रहा हूँ उनको बाद में चेक भी करो। पढ़ाई करने का तब फायदा है कि जो आप पढ़ रहे हो उसको प्रैक्टिकली रिलेट करो, क्योंकि जो आप पढ़ रहे हो और रिलेट कर रहे हो इससे आपको एक विजन क्लियर होगा। आप पढ़े जा रहे हो बस किताबी किताबी, तो उससे कोई फायदा नहीं है। तो इससे जो अब तक मैंने आपको वीडियोस में बताया है कि ये सर्च करो वो सर्च करो, उन्हें जरूर करना। तो एक वेब, वेबसाइट है एटसी करके, ठीक है, हो सकता है बहुत से स्टूडेंट्स को पता होगा, नहीं पता तो देखना। अब ये एटसी वेबसाइट जो है, आप इस पे जाओ, आप डॉट कॉम ओपन करना, डॉट इन ओपन मत करना, कि डॉट इन के लिए भी डॉट कॉम के लिए भी, ठीक है। अब मैं ये कह सकता हूं कि ये एक तरीके से एक इंटरमीडिएरी मान लो, हाउस मान लो, जो मर्जी मान लो। एटसी पे आप जो भी प्रोडक्ट बनाते हो, लेट्स सपोज कि मान लो आप ये कॉपर की बॉटल जो है वो बनाते हो, आपका काम है। आपको लग रहा है कि यार फॉरेन में तो कॉपर की बॉटल का बहुत रिक्वायरमेंट है, वो लोग तो बहुत ज्यादा मांगते हैं, लेकिन सवाल ये है, मुद्दा ये है कि फॉरेन में अपना प्रोडक्ट पहुंचाया कैसे जाए। आप जाओ एटसी पे, आप एज अ सेलर अपने आप को अपने आप को रजिस्टर करो, जितनी डिटेल वो मांगता है ऑथेंटिकली वो सारी डिटेल दे दो। ज्यादातर ये मैन्युफैक्चरर्स को एंटरटेन करता है, ट्रेडर्स को एंटरटेन नहीं करता, ठीक है। तो आपने बताया कि भाई आप मैन्युफैक्चर करते हो, फोटोज मांगेगा आपसे, वीडियो मांगेगा, आप डाल दो, ठीक है। अब उस पर एड्स वगैरह चलाओ, एटसी आपके प्रोडक्ट को ग्लोबली दिखाएगा, मतलब ज्यादातर यूएस में, यूके में, सब जगह दिखाता है, ग्लोबली वो दिखाएगा, ठीक है। आपने जो भी एड्स चलाई उसके थ्रू आपको ऑर्डर आएगा, आपको केवल शिप करना है, ठीक है। लाइसेंस और कैसे होगा क्या होगा ये सब कुछ एटसी देखेगा। तो यही यहाँ पे लिखा हुआ है कि एक्सपोर्ट ट्रेडिंग कंपनीज होती है, एक्सपोर्ट मर्चेंट्स होते हैं, आप उनके थ्रू ये काम कर सकते हो, राइट। जरूरी नहीं है कि पूरी तरीके से मुझे लाइसेंस है कि वो इन्वॉल्व होना है। अब यहाँ पे लिखा भी हुआ है the difference in direct and indirect exporting is that the first involves increase in investment cost, क्योंकि लाइसेंस लो और सारी चीजें करो, cost, more information search, better control over distribution and direct interaction with consumers, while in case of indirect exporting the intermediaries are familiar with the foreign market. अब एटसी को ऑलरेडी पता है लोगों को क्या चाहिए, कैसे पहुंचाना है, क्या नहीं करना, वो खुद करेगा। आप एटसी नहीं जानते तो अमेज़न डॉट कॉम खोल लो ना। आप अमेज़न डॉट कॉम खोलोगे, आपका पास अगर कोई प्रोडक्ट है तो आप अमेज़न डॉट कॉम पे बेचना शुरू कर दो। अमेज़न डॉट कॉम बस ये कि महीने की आपसे एक फीस लेता है, आपका सामान बिके या ना बिके, ये चीज आप टेस्ट करके देखो, आपको पता चल जाएगा, राइट। अब एडवांटेजेस क्या है? It is the traditional and simplest mode of entry. International business में आसान घुसने का सबसे आसान तरीका है भाई, कोई भी सामान पकड़ के एक्सपोर्ट करना शुरू कर दो। It requires less capital investment compare to other methods, क्योंकि दूसरी देश में जाना, उस वहां पे जाके सेटअप करना, लेबर रखना, ऑपरेशनल कॉस्ट निकालना, फिक्स्ड कॉस्ट निकालना, तो बहुत सारी चीजें हैं ना। तो आपको वर्किंग कैपिटल चाहिए, यहाँ पे कुछ नहीं है, अब बस सामान यहाँ से वहां भेजो, जब ऑर्डर आएगा तो भेजो, नहीं आएगा मत भेजो, ठीक है। It helps company to take advantage of economies of scale. अब यहाँ पे इकोनॉमीज ऑफ स्केल कैसे आ रहा है स्टूडेंट्स, एक बात सोचो, क्योंकि अब आप एक्सपोर्ट कर रहे हो तो डोमेस्टिक रिक्वायरमेंट को भी फुलफिल कर रहे हो और इंटरनेशनल रिक्वायरमेंट को भी। तो पहले अगर आप दस यूनिट लेते थे डोमेस्टिक मार्केट को ध्यान में रख के, तो यार अब आप कितनी लोगे, बीस, पच्चीस, तीस लोगे ना, कि यार अब तो मेरा सामान एक्सपोर्ट भी हो रहा है, मुझे ज्यादा रिक्वायरमेंट्स है, तो ये चीज होती है, राइट। फिर आगे दिया हुआ है it provides the option of easy exit in case of crisis in foreign country, ठीक है। वो कह रहे हैं ये आपको एक ऑप्शन देगा किस चीज का, कि आप इजी एग्जिट कर सकते हो, ठीक है। अगर आपकी कंट्री में कोई भी प्रॉब्लम है, किसी भी तरह का कोई प्रॉब्लम आया है, तो आप जो एग्जिट है वो बड़ी आसानी से कर सकते हो। कैसे? क्योंकि भाई मैंने एक्सपोर्ट कर रहा, मेरा कोई सेटअप होने लगा वहां पे कि जाऊंगा बंद करूंगा, अरे हाय तो अब मचा रखे, कुछ नहीं होगा। It provides opportunity for the company to expand their business in case of seasonal products और when their product has reached maturity stage. जो हमने पढ़ा था सैचुरेशन के आपके प्रोडक्ट को आपके डोमेस्टिक मार्केट में सैचुरेशन मिल गया, ज्यादा लोग नहीं ले रहे, जैसे अब फॉरेन में हैंडीक्राफ्ट्स की बहुत रिक्वायरमेंट, तो आप अगर अच्छे हैंडीक्राफ्ट या ब्रास से बने सामान भेजोगे तो वो लोग लेंगे ही लेंगे। तो ये हमारे पास एक्सपोर्टिंग। डिसएडवांटेजेस देखो क्या है, it requires knowledge of foreign trade policies of home country as well as that of countries where the company is exporting. एक दिक्कत तो है ही, मतलब आपको वो पूरी फॉरेन ट्रेड पॉलिसीज को पढ़ा होना, जानना जरूरी है, तभी आप कर पाएंगे। It requires obtaining licenses, जो मैंने आपसे कहा था कि आपको एक्सपोर्ट इंपोर्ट का जो है एक लाइसेंस देना पड़ता है, ठीक है, आईईसी कोड बोलते हैं उसे, इंपोर्ट एक्सपोर्ट कोड बोला जाता है, तो वो जरूरी है। It requires company to undertake market research to modify their marketing strategy as per the foreign market, which you very well understand, understand this thing, right? कि मैं सामान एक्सपोर्ट कर रहा हूं तो मुझे ये तो पता करना पड़ेगा ना कि उस देश के लोग प्रोडक्ट्स को कैसे खरीदते हैं। इसका एक एग्जांपल देता हूँ। Uh, one of my like childhood friend is now a citizen of Australia, ठीक है, मतलब वो दो हज़ार पंद्रह में जब हम लोग ग्रेजुएशन हमने खत्म की थी सोलह के अंदर, तो उसी टाइम वो ऑस्ट्रेलिया चला गया अपनी मास्टर्स के लिए। तो over the period of time, क्योंकि अब आप देख सकते हो अच्छा खासा उसने ईयर बिता लिया, तो उसको सिटीजनशिप मिल गई है वहां की, ठीक है। अब मैंने उससे बोला कि यार वो अपना एक बिजनेस करता है, तो मैंने उससे बोला कि काम कर भाई, तू ना ये मार्केटिंग स्ट्रैटेजी यूज कर, इंडिया में बहुत चल रही है, क्या पता तेरे पास भी हो ये चीज। कह रहे कौन सी स्ट्रैटेजी? तो स्टूडेंट्स आपको पता होगा आजकल आपको कोई भी सामान लेना है, आपको कहीं नहीं जाना है, यूट्यूब पे जाना है, wholesale market for computer, wholesale market, वो इतने सारे लोग आजकल व्लॉगर बन गए हैं, खाना अच्छा कहाँ मिल रहा है जी, जैकेट अच्छी कहाँ मिल रही है जी, जूते कहाँ अच्छे मिल रहे हैं, घड़ियां कहाँ अच्छी मिल रही है, गाड़ियां कहाँ अच्छी मिल रही हैं, ये सारी इंफॉर्मेशन जो है वो आपको यूट्यूब पे मिल जाता है। वो जो व्लॉगर बने हुए वो जा जाके इंफॉर्मेशन दे देते हैं, और वही एक आजकल मार्केटिंग का सोर्स बना हुआ है, या फिर इंस्टाग्राम के इन्फ्लुएंसर्स इसके थ्रू भी है। तो मैंने उसे बोला तू अपने बिजनेस में ये ट्राई करके देख, तो उसने कहा चल देखता हूँ। अभी ये कॉन्सेप्ट उनके देश में है ही, ठीक है, क्योंकि फॉरेन के ज्यादातर कंट्रीज के अंदर जो डेवलप्ड है, मैं बात कर रहा हूँ स्टूडेंट्स, उनमें ना वीआईपी कल्चर इतना ज्यादा नहीं है। अब वीआईपी कल्चर इतना ज्यादा ना होने का मतलब ये है कि जो सेलिब्रिटीज अगर उनके हैं भी तो उनको थोड़ा कॉमन रखते हैं। ऐसे नहीं है कि जैसे हमारे यहाँ पे सेलिब्रिटी को बिल्कुल भगवान का दर्जा दे दिया, अब उसने जो बोला तो तुम वो मान ही रहे हो। तो ये चीज थोड़ी फॉरेन में नहीं है, वो थोड़े उनकी, उनको पता है कि उन लोगों की अपनी फ्रीडम है, हमारी अपनी फ्रीडम है। मूवी बनाई, गाना गाया, क्रिकेट खेला, अच्छा है, ठीक है, लेकिन अब ये नहीं कि उसको भगवान की तरह पूजने लग जाएंगे। तो वो कह रहे हैं भाई यहाँ पे ना प्रॉब्लम है, यहाँ पे ना ये मार्केटिंग काम नहीं करेगी, क्योंकि मैंने अभी तक किसी भी बिजनेस के अंदर इस तरह की स्ट्रैटेजी को यूज होते नहीं देखा। That is the difference कि अगर आप एक्सपोर्ट कर रहे हो और आप ये सोच रहे हो कि आपके यहाँ पे जो मार्केटिंग स्ट्रैटेजी से आप सामान बेच रहे हो, आप एक्सपोर्ट करके वहां भी बेच दोगे, तो ये आपका प्रॉब्लम है, ठीक है। एंड लास्ट है कलेक्शन ऑफ पेमेंट्स। पेमेंट्स बहुत रिस्की हो जाती है। मैंने बहुत से लोगों की बहुत बड़ी पेमेंट्स को अटकते हुए देखा है कि आप सामान भेज देते हो, वहां से जो, जो भी पर्सन जो बायर होता है, जैसे बायर बोला जाता है, वो बायर करेगा क्या कि ये कमी है, वो कमी है, ये इसमें ये नहीं है, इसमें वो नहीं है, और वो पैसे आपके फंसा लेगा। फिर आप करते रहो जो भी करोगे कि अभी दूंगा कल दूंगा, तो ये एक थोड़ा रिस्क है क्योंकि सामान बाहर जा रहा है। ये हो गया पहला मोड, ठीक है, जिसमें हमने किसके बारे में पढ़ा, एक्सपोर्टिंग के। चलो अब दूसरा है काउंटर ट्रेड। अब ये काउंट, काउंटर क्या होता है, हम कहते हैं कि भाई काउंटर क्वेश्चन मत करो। मैंने आपसे बोला कि आ, ओए आज तुम लोग पढ़ के आए, तुमने वीडियो लेक्चर देखा था, ठीक है, और मैंने क्लास के जाते जाते ये बोल दिया था that I will share the PDF with you, ठीक है, मैं आप लोगों के साथ एक पीडीएफ शेयर कर दूंगा। मैंने आपको ये बोल दिया और मैंने बोला था भाई पढ़ के आना। अब मैंने आके आपसे पूछा ओए पढ़ के आए हो, आपने कहा सर पीडीएफ भेजा आपने, मैंने कहा वाह बेटा वाह, ठीक है, मुझसे ही चला कि मेरी बिल्ली मुझे को म्याऊं, मतलब मैं आपसे क्वेश्चन कर रहा हूं और आप मुझसे काउंटर क्वेश्चन कर रहे हो, नहीं ये कोई तरीका नहीं है। काउंटर का मतलब क्या होता है, काउंटर अटैक करना, कि तुमने पंच मारा मैंने भी उसको मैंने भी मार दिया, दैट इज काउंटर ट्रेड। अब काउंटर ट्रेड क्या है, यहां पे जनरली ये ट्रेड कॉन्ट्रैक्ट में आते कौन से देश, जनरली इस तरह के ट्रेड कॉन्ट्रैक्ट में ना छोटी इकोनॉमीज है ना, जैसे मैं एग्जांपल लेके बताता हूँ, यूसेडार। अब मैंने ये क्यों नाम लिया, क्योंकि यूसेडार जो कंट्री है उसका नाम आपने सुना नहीं होगा, एल सल्वाडोर, ठीक है, ये ऐसी कंट्रीज हैं जिनके नाम आपने सुने ही नहीं होंगे। अब मुश्किल है, अगर सुने होंगे तो बहुत अच्छी बात है, फिर तो बहुत अच्छी ज्योग्राफी आपकी, एटलस आपने चार्ट रखा अच्छे से, लेकिन नहीं सुने तो बता रहा हूँ, एल सल्वाडोर, यूसेडार। अब ये सारी कंट्री बहुत छोटी छोटी कंट्री है, इनके पास ना इतना कैश नहीं होता, फॉरेन मतलब यूएस डॉलर वगैरह इतना नहीं होता, तो क्या आप समझते हो ना, इंटरनेशनल पेमेंट का जो एक मीडियम है, ग्लोबल करेंसी जो है वो यूएस डॉलर मानी जाती है कि इंटरनेशनली स्टूडेंट जो भी ट्रेड होता है वो किस में होता है, वो यूएस डॉलर में होता है, ठीक है। तो इनके पास इतना नहीं होता, तो ये देश जब इन देशों के साथ कोई देश ट्रेड करने के लिए आता है तो ये काउंटर ट्रेड ऑफर करते हैं।
कि हम ना आपको अपने देश में बिजनेस तो करने देंगे, लेकिन कंडीशन ये है कि आपको हमारे देश का ये सारा सामान जो है ये आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा, ठीक है। अब अगर आपको जरूरत है उस देश में बिजनेस करने की और आप चाहते हो अपना बिजनेस एक्सपैंड करना तो यू विल गो, ठीक है। जैसे इंडिया ने किया था, इंडिया ने क्या कहा था, पेप्सिको को बोला कि भाई तुम्हें अपना पेप्सी का ब्रांड इंडिया में बेचना है तो तुम बेच दो, लेकिन तुम्हें अप, हमारे जो किसान हैं उनसे टमाटर खरीदने पड़ेंगे, ठीक है, क्योंकि तुम्हें लेना ही पड़ेगा, तुम्हें एग्री करते हो तो करो, तुम टमाटर लो अपने देश में ले जाओ और वहां पे तुम बेचो, हम तुमसे कैश नहीं मांग रहे, तुम पेप्सी का बिजनेस करो, उसका जो प्रॉफिट आए उस प्रॉफिट से इतना परसेंट का तुम्हें टमाटर लेना ही पड़ेगा ताकि हमारे डेवलप सोसाइटी के डेवलपमेंट के लिए भी कुछ पैसा है। काउंटर ट्रेड, कि मैं तुम्हारे साथ ट्रेड करूंगा कैश के लिए नहीं, बदले में तुम्हें मेरा गुड एक्सेप्ट करना पड़ेगा। तो अब एक बात समझो, याद आया कुछ इससे कि मैं तुम्हें गुड दे रहा हूं, बदले में तुम्हें मुझे एक गुड एक्सेप्ट करना पड़ेगा, and that was nothing but barter system of exchange. Hopefully अब आप लोग रिकॉल कर पाए होंगे, बार्टर सिस्टम ऑफ एक्सचेंज आपने पढ़ा हुआ है, राइट। चलो ठीक है, तो ये हो गया काउंटर, ठीक है। अब होता क्या है, जरा डिटेल्स में पढ़ लेते हैं इसको। तो counter trade is an agreement where companies exchanges goods wholly और पार्टली। अब ये होली और पार्टली का मतलब क्या है, या तो कुछ परसेंटेज आपको खरीदना पड़ेगा या पूरा का पूरा, दोनों में से कोई भी कंडीशन हो सकती है। Among them rather than one company selling goods to other company for money. मैं पेप्सिको से ये नहीं बोल रहा कि भाई तू मेरे को बेच दे पेप्सी और मैं खरीद रहा हूं, ना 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 ना, मैंने तेरे से पेप्सी तू यहाँ आके बेच, बदले में तू मेरे से वो ले, मैं तेरे को कैश वैश नहीं दे सकता, पैसे नहीं दे सकता, मेरे से बदले में तू टमाटर ले, तू अपना देख अपना काम। The counter trade is old as civilization and was known as barter system. Barter system में यही होता था कि भैया तुम ये सामान लेके आ गए, बदले में तुम ये सामान लेके चले जाओ। Where things were exchanged for food grains. In today's time, it is being followed by companies to balance their trade position with foreign countries or at times for the growth of their industries. There are various forms of counter trade such as buyback, switch trading, offset कर देना, वो अकाउंट्स में पढ़ते हो आप, clearing arrangement and counter purchase. In case of buyback, the seller of machines and equipment receives complete payment in cash. With this cash, he has to buy the goods produced from the machine and equipment supply. Right? आप समझ रहे हो कि भाई तेरे को पूरा कैश तो दे देंगे, लेकिन अब तेरे को करना क्या है, तेरे को करना ये है कि अब इक्विपमेंट और बाकी चीजें तेरे को उसी कैश से खरीदनी पड़ेंगी। भाई हम कहाँ जाएंगे वरना बेचने के लिए। While in case of clearing arrangement, the countries involved in trading with each other continue to import and export among themselves without making any cash payment. जैसे आ, इसका एक और एग्जांपल मैं आपको बताता हूं, मेरे को अभी स्किप हो गया था, अभी याद आया।
जी ट्वेंटी समिट के बारे में तो आप सब जानते ही हो, 2023 के वन ऑफ द बिगेस्ट जो इवेंट्स हुए उन इवेंट्स में से one was G twenty summit है ना, जो इंडिया ने इस बार उसको हेल्ड किया था, ठीक है। उसकी जो भी स्पॉन्सरशिप थी वो पूरी इंडिया को मिली थी, ठीक है। और उसके बाद न्यू दिल्ली में हुआ था, ये तो पता ही आपको। इस इवेंट में जो यूएई के पर्सन आए थे तो वहां से उन्होंने बोला कि भाई दुबई से लेकर के मुंबई तक होगा क्या, मतलब ये प्रोजेक्ट के ऊपर बात तो बहुत पहले होगी थी, बट पूरी तरीके से ऑफिशियल स्टैंप लग गई कि दुबई से लेकर के मुंबई के बीच में अंडर द सी, ठीक है, क्या चलेगी भाई, अब एक ट्रेन चलेगी। कौन सी वाली? बुलेट ट्रेन। क्या अब इस जो अंडर द सी जो बुलेट ट्रेन चलेगी वो ऑब्वियसली बात टनल में चलेगी। इस टनल के अंदर टेक्निकली देखा जाए तो तीन तरीके से पाइप्स होंगी, ठीक है, तीन पाइप्स होंगी। अब ये तीन पाइप्स क्यों होंगी वो समझो। देखो पहला तो ये सबसे बड़ा वाला जो एक बिल्कुल वैक्यूम सा है, ऑब्वियसली बात है, समझ रहे हो आप, मेट्रो में बैठे होगे आप लोग, वो होगा ट्रेन के लिए कि जो दुबई से मुंबई, मुंबई से दुबई ये करेगी। एक जो पाइप होगी इसका काम होगा स्टूडेंट दुबई से इंडिया तक क्रूड ऑयल लेकर के आना, जिससे कि जो क्रूड ऑयल लाने में जितना ज्यादा भी पैसा खर्च हो रहा है वो पैसा का जो खर्च है वो कम होगा। और दूसरे पाइप का काम होगा इंडिया से दुबई में पानी भेजना। ये क्या हो गया, काउंटर ट्रेड, कि भाई तुम हमें तेल भेज दो, हम तुम्हें पानी भेज देते हैं, ठीक है, कैश का कोई मतलब ही नहीं है, जितना तुम तेल भेजोगे उसके इक्विवेलेंट के हिसाब से हम आपको क्या भेज देंगे, पानी भेज देंगे। इसे बोलते हैं स्टूडेंट काउंटर ट्रेड, ठीक है। चलो अब जरा बात कर लेते हैं, एक मिनट, थिंक कुछ टाइपो है, इसके मेरिट्स डीमेरिट्स नहीं है, मैं अभी आपको करा देता हूँ, मैं, मैं लिख के करा देता हूँ। चलो पहले मैं बात करूंगा इसके मेरिट्स की कि हमें मेरिट्स क्या दे रखे हैं। तो <clears throat> पहला मेरिट दे रखा है कि ये किन के लिए अच्छा है, जिन कंट्री के पास शॉर्टेज ऑफ कैश है। As I told you earlier कि भाई कैश की शॉर्टेज है, इतने बड़ी कंट्रीज, इतनी बड़ी इकोनॉमीज नहीं है कि इंटरनेशनल लेवल पे इतना ट्रेड कर रही है, तो उनके हिसाब से ये बढ़िया है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास क्या है, इसके अंदर एक प्रॉब्लम जो बैलेंस ऑफ पेमेंट का क्राइसिस है वो सॉल्व हो जाता है, क्योंकि बैलेंस ऑफ पेमेंट की जो क्राइसिस है वो स्टूडेंट किसकी वजह से भी आता है, फॉरेन जो एक्सचेंज रेट का ज्यादा और कम है उसकी वजह से भी आता है। अब यहाँ पे एक्सचेंज रेट ही नहीं है, सामान के बदले सामान है, तो वो क्राइसिस जैसा कोई प्रॉब्लम जो है वो अराइज नहीं हो पाएगा, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास क्या है, क्योंकि तुम गुड्स के बदले गुड्स बन बेच रहे हो, ठीक है, ज्यादातर, तो तुम्हारे रिजर्व्स ऑफ फॉरेन करेंसी जो है ठीक है, जो भी तुम्हारे फॉरेन करेंसी के रिजर्व्स हैं वो क्या रहेंगे, वो सेफ्ड है, तुम्हें वो खर्चने की जरूरत नहीं है। ये तुम्हारे हो गए मेरिट्स। अब बात कर लेते हैं स्टूडेंट के इसके डीमेरिट्स क्या है। फायदे तो नुकसान तो होंगे, ठीक है। अब वो कह रहा है कि बर्डन है भाई, बर्डन क्यों है? क्योंकि तुमने पेप्सिको को बोला कि भाई तुम मुझसे टमाटर ले ले, पेप्सिको ने बोला कि भाई इंडिया में ट्रेड तो करना ही है, कस्टमर बेस अच्छा है, चल मैं टमाटर ले लूं, करूंगा क्या मैं? कई बार ऐसा भी वही बार्टर सिस्टम वाला प्रॉब्लम, भाई आपने बोला सर हमें इंटरनेशनल बिजनेस पढ़ना है, मैंने कहा भाई पढ़ा देंगे। आपने बोला सर बदले में हमारे पास देने के लिए कॉपर की बॉटल है, मैंने कहा यार बात तो ऐसी है कि मैं इकोनॉमिक्स पढ़ा दूं, इंटरनेशनल बिजनेस पढ़ा दूं, लेकिन ये बदले में मैं कहाँ से, मतलब मैं कॉपर की बॉटल करूंगा क्या, काम की नहीं है, तो बर्डन हो गया ना मेरे लेके, मैं लेके बैठा हूँ, आप हर क्लास में आते हो, हर चार क्लास की एक बॉटल दे के चले जाते हो, करूंगा क्या मैं, काम भी तो होना चाहिए ना मेरे पास, ठीक है। और नेक्स्ट क्या है, टाइम कंज्यूमिंग, क्योंकि जब किसी चीज की वैल्यू स्टूडेंट नहीं पता ना तो उसकी नेगोशिएशन बहुत है। आज क्योंकि मनी है तो मनी के एग्जिस्टेंस की वजह से तुमने इजीली बोल दिया कि भाई ये कितने का है, पांच सौ रुपए का जी दे दो। बार्टर सिस्टम वाला प्रॉब्लम यहाँ पे भी होगा कि भाई पेप्सी को जो अपना सामान दे रहा है, बदले में तुम उसको चावल, गेहूं, आटा कुछ भी दे रहे हो, कितना, इसके बदले में कितना, वो टाइम कंज्यूमिंग है, ठीक है। और एक नेक्स्ट है प्रॉब्लम, डिफेक्टिव या फिर इंफीरियर क्वालिटी के गुड्स होने का भी एक टेंशन है कि भाई तुमने टमाटर तो दे दिए, अब सोचो कितना कितना टमाटर जाएगा, अब कहां से पेप्सी को एक एक टमाटर को चेक करने बैठेगा, ये तो पॉसिबल नहीं है, संभव ही नहीं है। तो ये तो दिक्कत हो गई कि पेप्सी को टमाटर तो ले गया, लेकिन क्या पता उसको टमाटर की क्वालिटी कैसी है, कुछ खराब निकल गया, कुछ भी हो गया, क्या करेगा वो। तो ये प्रॉब्लम इस ट्रेड के साथ, राइट, ठीक है। होपफुली ये बात समझ में आ गई होगी। वो टाइपोज है स्टूडेंट, थोड़ा बहुत मैनेज कर लो। अब है टर्न की कॉन्ट्रैक्टिंग, देखो नाम भी देख रहे हो आप कैसा है, टर्न की कॉन्ट्रैक्टिंग। अब ये टर्न की कॉन्ट्रैक्टिंग का मतलब क्या है, देखो इसमें बात सिंपल सी होती है। देखो टर्न की, भाई ऐसा है, एक प्रोजेक्ट है, आ, अब मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूं, ठीक है। आप में से कुछ स्टूडेंट इस एग्जांपल को रिलेट कर पाएंगे, जो नहीं करते जैसा मैं बोल रहा हूं उसको प्लीज सर्च करो। दिल्ली में मेट्रो जो थी ऑलमोस्ट 2002 में, सन 2002 में दिल्ली मेट्रो शुरू हो चुका था, ठीक है। अब कब शुरू हुआ वो मैटर नहीं है। Delhi metro rail corporation DMRC जो पूरा बना है, इस पूरे को बनाने का जो कॉन्ट्रैक्ट है वो साउथ कोरिया की एक कंपनी है जिसका नाम है रूटेम, ठीक है। इस कंपनी को, साउथ कोरियन कंपनी रूटेम को ये पूरा कॉन्ट्रैक्ट दिया गया था कि भाई तुम्हें ये मेट्रोज बनानी है, ठीक है।
अब रूटेम, लेकिन वो सिस्टम कुछ और था, मैं सिर्फ समझाने के लिए बता रहा हूँ, मतलब उनकी पेमेंट का तरीका कुछ और था, हम उस पेमेंट में नहीं, हम फिलहाल समझने के लिए। रूटेम ने इंडियन गवर्नमेंट को बोला ठीक है मैं पूरा का पूरा ये प्रोजेक्ट बना देती हूँ, जो भी जितना बनाना है जो भी बनाना है, उसके बदले I will charge a fees, क्योंकि मैं मुफ्त का चंदन घिसमे नंदन तो है नहीं भाई, है ना। हम काम करेंगे, बदले में हमें क्या चाहिए, हमारा जो अपना काम किया उसका फीस या जो भी हमारा रिटर्न है वो हमें चाहिए, ठीक है। पूरा प्रोजेक्ट हो जाएगा, we will hand over the project to you, उसको चलाने का काम, सब कुछ करने का काम तुम्हारा है। कोई दिक्कत परेशानी कभी आएगी तो वो तुम बता सकते हो, ये नहीं कि बिल्कुल ही मुंह फेर के बैठ जाएंगे हम, भैया हमें कुछ बताना ही नहीं, कुछ पूछना ही नहीं, ये नहीं होगा, ठीक है। बेवफाई नहीं करेंगे, बेवफा सनम नहीं बनेंगे, कोई दिक्कत परेशानी आएगी कॉल करना, आ जाएंगे, अपने टेक्नीशियन भेज देंगे, देख लेंगे। लेकिन हमारा काम है प्रोजेक्ट को बना करके देना, आगे तुम्हें करना है। अब ऐसे ही तुम्हारे को पता है कि आजकल रोड्स भी बनती है, सरकार किसी भी प्राइवेट जो भी रियल एस्टेट और जो भी प्राइवेट के पर्सन होते हैं, ठीक है, उनको कॉन्ट्रैक्ट दे देती है, ठीक है। अब वो क्या करते हैं, वो रोड्स बना देते हैं, उसके बाद सरकार को जो भी उनको पैसा देना तो सरकार दे देती है, बाद में सरकार धीरे धीरे करके टोल की फॉर्म में हम लोगों से वो पैसा लेती है। तो that is called turn की, कि मैंने पूरा प्रोजेक्ट दे दिया, किसी फॉरेन कंपनी ने आकर के यहाँ पे पूरा का पूरा प्रोजेक्ट कर लिया, ठीक है। इसका एक और एग्जांपल देता हूं, आप चेक करना, जो बुर्ज खलीफा है, ठीक है, like I was also amazed कि बुर्ज खलीफा को बनाने के बनाने के लिए सैमसंग का बहुत बड़ा हाथ है। कैसे? क्योंकि बुर्ज खलीफा को बनाने में जो इंजीनियर्स लगे हैं और जो तो सैमसंग एक बहुत बड़ी कंपनी है, केवल फोन नहीं बनाती, पहले ये वेपन्स वगैरह में भी डील करती थी, काफी कुछ करती है। तो सैमसंग का ही एक सेगमेंट है जिसके अंदर आ, वो बुर्ज खलीफा को पूरा बनाने का कॉन्ट्रैक्ट इनको दिया गया था। तो इन्होंने क्या किया, कॉन्ट्रैक्ट मिला है जी, बना दिया, उसके बाद चले गए, कोई मतलब नहीं आगे। तो that is called turn key, कि आप इंटर आप बहुत बड़ी चेन हो, आप बहुत बड़े जाइंट हो, आप दूसरी कंट्री में जाते हो, आप बोलते हो कि ये वाला काम में हम स्पेशलाइज्ड है, हम आपको ये काम करके देते हैं, काम हम कर देते हैं, बाकी आप अपना काम उसको ऑपरेट करते रहो। That is how turn key जो सिस्टम है वो काम करता है। चलो अब पढ़ते हैं। The term turnkey means things that can be used immediately. It refers to the process where the company gets a contract from a client in the foreign market to undertake a project of designing and building infrastructure or service of the manufacturing facility. The project after completion is handed over to the client for operation. भाई हमारा काम था पूरा का पूरा प्रोजेक्ट आपको करके देना, हमने पूरा प्रोजेक्ट आपको करके दे दिया, अब आपके ऊपर है वही, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों, डुबाना है, चलाना है, उड़ाना है, तुम्हारे ऊपर है। So the contractor receives payments for it, okay. It also includes providing training to employees who will be working in the client company as well as times providing technical assistance. वही बात है जो मैंने आपसे कहा था। It is also known as build, operate and transfer. देखिए कितना बढ़िया नाम है, बिल्ड करो, ऑपरेट करो और ट्रांसफर कर दो। तो turnkey contracts are used as a mode of entry by companies having specialized technical knowledge. For example, the Indian government wanting to build a highway road gives the contracting of its design and construction to a Japanese company for fixed fees. कि भाई तुम ये पूरा का पूरा वो बना दो हाईवे, उसके बदले जो फीस होगा वो हम आपको दे देंगे। जैसे अब यहाँ पे हमें दे रखा है कि यहाँ पे देखो Larsen and Toubro undertakes turnkey projects in countries such as Maldives, Sudan and Australia. ठीक है, एल एन टी आपने बहुत बार नाम सुना होगा, तो बहुत से काम करते हैं, that is called turnkey contract. अब <clears throat> फायदे, so the agreement is with one contractor for both designing and constructing the facility, hence it is easy to coordinate. क्योंकि आपको करना क्या है कि डिजाइन और कंस्ट्रक्ट करने का काम है, तो कोऑर्डिनेट करना आसान है। The firm to which contract is given is specialized. सबसे पहला फायदा आपको कि आपको ये टेंशन खत्म हो जाएगी कि कहीं भी किसी तरह की लूप होल रहेगा या कहीं भी किसी तरह का वेस्टेज के चांसेस है नहीं, क्योंकि वो स्पेशलाइज्ड है उसी कामों के लिए, तो आपको स्पेशलाइजेशन का बेनिफिट तो मिलेगा ही मिलेगा, राइट। फिर the client does not have to look into day to day working. क्यों यार, एक बात बताओ, अब मुझे भी तो कहीं से ये प्रोजेक्ट मिला है, मैं भी किसी पर्टिकुलर एप्लीकेशन के थ्रू उन्होंने मुझे बोला कि नितिश तुम्हारा काम क्या है, नितिश तुम्हारा काम है हमें वीडियोस बना के देना, दैट्स इट। तो मैं भी तो एक तरीके से यही कर रहा हूँ ना टर्न की, कि मेरे काम है पूरा का पूरा कंटेंट जो है क्रिएट करके उनको हैंड ओवर कर देना, आगे वो क्या करेंगे वो उनको देखना है, राइट। अब उनको ये टेंशन नहीं होगी कि भाई बार बार हर वीडियो को देखने बैठे, क्यों? क्योंकि उनको पता है कि एक, उन्होंने एक ऐसे पर्सन को ये काम दिया कि जो उस चीज में स्पेशलाइज्ड है। तो जब आप स्पेशलाइज्ड हो तो आपको नॉक नॉक रोज करने की जरूरत नहीं है। As the fees of the contractor is fixed, the contractor has to bear any additional cost of the project. क्योंकि भाई मेरी और आपकी तय हो गई, मेरी और जो कंपनी है जिनके लिए मैं काम कर रहा हूँ उनकी तय हो गई कि भाई तुम्हारे को इतना पैसा मिल जाएगा, तुम्हें वीडियो इतनी बना के देनी है। तो अब एडिशनली किसी को भी और पैसा लगाने की जरूरत नहीं है, दैट्स इट। ठीक है, चलो अब बात करते हैं disadvantage. The contractor is responsible in case the project doesn't meet the client's performance standards. एक तो थोड़ा मुश्किल है कि भाई जो भी कॉन्ट्रैक्टर है अगर क्लाइंट के हिसाब से नहीं हुआ, मैं वीडियो बना रहा हूँ लेकिन वीडियो बनाते वक्त कोई दिक्कत आ गई है, कुछ ऑडियो क्लिप में दिक्कत है, कुछ वीडियो क्लिप में दिक्कत है, ठीक है, या किसी भी तरह की दिक्कत है, तो उसके लिए मैं रिस्पॉन्सिबल हूँ, ठीक है। फिर the client has no और very limited control over the project. अब देखो एक बात समझो, पूरा प्रोजेक्ट तो मेरे हाथ में ना, मेरे को बना करके देना है, तो उसके अंदर कहाँ क्या लूप होल छूट जाए किसी को नहीं पता। ये तो देखो वीडियो प्रोजेक्ट की बात है तो ऑब्वियस ही बात है क्वालिटी चेक दो सेकंड में हो जाएगा। बड़े बड़े हाईवे बनने हैं, उसमें क्या लग रहा है क्या नहीं लग रहा है, तुमको इंस्टेंटली दिखा भी दिया। और यही तो वजह ना, स्कैम्स कैसे होते हैं, हमें कितनी बार दिखाया गया है कि गवर्नमेंट रोड बनाई थी, आज बनाई थी भैया, अभी बारिश हुई खत्म हो गया। अभी आपको पता होगा 2023 में प्रगति मैदान में जो टनल है उसका इनॉग्रेशन हुआ और इनॉग्रेशन होते पानी भर गया था। और ऐसे ही दिखाया था अभी कौन सा एयरपोर्ट और बना था इंडिया में, भूल गया मैं, अभी अभी वो एयरपोर्ट तैयार किया गया था और उसमें पानी भर गया। तो आप समझ रहे हो कि ये सारी प्रॉब्लम्स है। From the contractor's point of view the liability of the contracting firm increases, ठीक है, and it may lead to leakage of confidential information of company to the competitors. भाई सारी की सारी इंफॉर्मेशन मेरे पास आ गई है आपकी, समझ रहे हो, क्योंकि भाई मैंने पूरा कॉन्ट्रैक्ट दे दिया तो इंफॉर्मेशन तो मेरे पास है, तो अगर मेरे पास है तो मैं उसको लीक करके कुछ भी कर सकता हूँ। तो ये क्या है इसके नुकसान, राइट। चलो अब आया मैनेजमेंट कॉन्ट्रैक्टिंग। चलो एक सेकेंड, मैनेजमेंट कॉन्ट्रैक्ट, तो मैनेजमेंट क्या हो सकता है सोच के देखो। कॉन्ट्रैक्टिंग तो हमें समझ में आता है, ओके मैं समझाता हूँ, थोड़ा सा डिफर है ये टर्न की से लेके, क्यों? क्योंकि यहां पे मैं कोई प्रोजेक्ट को ओवरटेक नहीं कर रहा, मैं कह रहा हूं कि भाई I will look after the management, ठीक है, जो इंफ्रा तुम्हारे पास है, जैसा चीजें तो तुम्हारे पास है तुम रखो, मैं केवल यहां पे अपनी मैनेजमेंट के करने के लिए आऊंगा, तो उसके हिसाब से मैं अपना जो भी चार्जेस है वो लूंगा। तो मतलब सब कुछ तुम्हारे पास है, लेकिन तुम्हारे इंफ्रा को यूज करके I will generate the business. मैं अपना कोई अलग से सेटअप नहीं लगा रहा, बट तुम्हारे पास जो है उसी का इस्तेमाल करूंगा, उसी से अपना बिजनेस को मैं जनरेट करूंगा, राइट। जैसे कि आप देखते नहीं कि कई बार हम कई कई एरियाज में जाते हैं, वहां पे लिखा होता है ये प्रॉपर्टी है, इस प्रॉपर्टी के ऊपर ताज अपना कंट्रोल करके बैठा है, या फिर ये अप, ये कंपनी है, वो कंपनी ने अपना कंट्रोल कर रखा है कि भैया पूरे इंफ्रा बना के दे दिया, अब मैनेजमेंट करने के लिए इनको रख दिया कि ये पूरा करो, स्टाफ हायरिंग करने का काम, ये करने का। ज्यादातर होटल लाइन में, एयरपोर्ट्स के अंदर ये सारी चीजें चलती हैं कि बना दिया, मैनेजमेंट किसी और को दे दिया, राइट। तो unlike the turnkey project where contractor hands over the project after completion of its construction, in management contracting, the contractor is responsible for the actual day-to-day operations. भाई जो रोजाना हो रहा है वो मैनेजमेंट जिसको दे रखी है पूरी की पूरी वो बताएगा। आ, अब मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। बहुत जगह पे आप लोग अभी सोसाइटीज वगैरह में जाते हैं तो वहां पे अपने क्या गार्ड्स होते हैं, है ना, तो वो गार्ड कौन, सोसाइटी नहीं रखती। क्या होता है कि आप देखना कई कईयों के उस पर लिखा होता है एस आई एस लिखा होता है, क्या क्या नाम, तो बहुत सारी आजकल प्राइवेट सिक्योरिटी सर्विसेज होती है, तो उनके ऐसे एस आई एस लिखा होगा और भी बहुत सारी सिक्योरिटी सर्विसेज के गार्ड्स होते हैं। होता क्या है कि उन्होंने पूरा मैनेजमेंट दे दिया कि भाई हमने पूरी सिक्योरिटी का जिम्मा तुम्हें दे दिया, हमें अपनी सोसाइटी में तीन गार्ड चाहिए, वो गार्ड कौन होंगे कौन नहीं होंगे वो तुम देखो, उनकी क्वालिफिकेशन, उनके स्किल सेट क्या है, वो सब कुछ उस जो जिसको जिस सिक्योरिटी एजेंसी को दिया है उसको देखना है, है ना। और इसके अलावा क्या होता है, पार्टीज वगैरह होती है, पार्टीज वगैरह में क्या कहते हैं, हम कहते हैं भैया जो बैंक्वेट वाला है भाई सब तेरे को करना है, खाना तेरे को देखना है एक एक, भैया हमारे बाराती आएंगे बस, तो पूरा मैनेजमेंट तेरा, वरमाला भी तेरे को लेके आनी है, जब दुल्हन चल के आएगी तो वो बम बारूद जो लगाने हैं वो भी तेरे को लगाने हैं, हम कुछ नहीं कर सकते भैया, हमने ठल्ले, हमारे को कुछ नहीं आता, तुम्हें ये सब करना है, पैसा बताओ कितना लोगे। That is so the contractor is given the task to manage the running of the facility for which it receives fees in the form percentage of sale और रेवेन्यू जनरेटेड। वो तुम देख लो कि तुम्हें फीस लेना है, रेवेन्यू का कुछ पोर्शन लेना है, वो तुम्हारी मर्जी। So the contract here is of longer duration such as 20 or 30 years or so on. It is very prevalent in case of travel, वो जैसा कि मैं आपसे बोल रहा था, travel and hospitality industries, airlines, airports, hotels, resorts and so on. For example, owner of resort building can enter into a management contract with a foreign hotel chain to manage the resort, hiring staff, servicing the client, maintaining facility, marketing, accounts keeping and other activity related to running of a resort. Some of the companies that are into management contracting are Marriott Hotels, ठीक है, हीपोल ग्रुप, पता नहीं कौन सा होगा कोई, हीथ्रो एयरपोर्ट होल्डिंग्स लिमिटेड, तो ये आपको एग्जाम्पल दे रहा है। ओके, अब बात करते हैं कि जी फायदे क्या है। The contractor is responsible for managing the facility, hence the owner of the facility can concentrate on other business area. ठीक है, अब कॉन्ट्रैक्टर को हो गया। अब एक बात, आ, जैसे मेरे को अभी, I am not sure exactly, but शायद मैं जहाँ तक आ, मेरे को पता है, आ, दिल्ली में जनकपुरी में एक आ, होटल है, आ, वो, वो तीन बार उसका नाम भी चेंज हो गया, हयात सेंट्रिक। तो वो जो बिल, वो होटल जो है ना, वो होटल अभी तक जो ओनर है उसने बेचा नहीं हयात सेंट्रिक को, बस उसने ये बोला कि यार एक काम करो, मुझसे ये होटल चल नहीं रहा है क्योंकि मैं दो तीन बार अलग अलग लोगों को देख चुक देखे देख चुका हूँ, चल नहीं रहा, आप एक काम करो, आप इस होटल को अपने नाम से चला लो, मुझे जो भी पैसा आएगा रेवेन्यू का वो शेयरिंग हम कर लेंगे। तो ये तरीका होता है। As a contractor has management experience, it will be able to provide better quality, जो कि बात सही है। अगेन स्पेशलाइजेशन का benefit, it is suitable mode of entry in foreign markets where foreign investment is not allowed. अब कई कंट्रीज होती हैं जैसे कि इंडिया भी 1991 में इंडिया ने ग्लोबलाइजेशन को अडॉप्ट किया था, ठीक है, जब इंडिया के जो हालात थे बहुत खराब हो गए थे, then India adopted LPG policies. इससे पहले स्टूडेंट बड़े तंग हालात थे एलपीजी पॉलिसीज से पहले, जो हमारे उस टाइम के फाइनेंस मिनिस्टर और बाद में बने हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर।
डॉक्टर मनमोहन सिंह जी, उन्होंने इन पॉलिसीज को अडॉप्ट किया था, ठीक है। तो उसमें था क्या, उससे पहले फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स को इंडिया में रिस्ट्रिक्ट किया गया था। उसके पीछे की वजह क्या थी, देखो अभी हमने कुछ टाइम पहले ही पढ़ा कि जब फॉरेन से कंपनीज इंडिया में आती हैं या किसी भी डेवलपिंग कंट्री में जाती हैं तो वहां की डोमेस्टिक फर्म्स को बहुत सिग्निफिकेंट नुकसान, क्योंकि वो कंपटीशन बियर नहीं कर पाती। छोटी कंपनीज होती है, क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं होती, ज़्यादातर काम लेबर से होता है तो चीज़ें महंगी भी बनती है क्योंकि स्केल ऑफ ऑपरेशन कम होता है, तो बहुत सारे फैक्टर्स हैं। तो उन कंट्रीज के लिए ये जो काम है बहुत सही। चलो डिसएडवांटेजेस क्या है? The contract entered is for long duration leading to a high lock in period. अब बीच में अगर आपको एक बेटर डील मिल रही है लेकिन आप कुछ कर नहीं पाओगे, आपको दे चुके हो। The client has no or very limited control over the management of the facility. वही बात है, जब तुम दे ही चुके तो तुम्हारा कंट्रोल ही कहाँ से होगा। There is the risk of leak of secret, वही बात है। The management company faces risk of their personnel in case of adverse situation in client's country. ठीक है, अगर जैसे कि अभी हमने पढ़ा था भाई इसराइल गाजा के बारे में पता था कि वहां पे दिक्कत आ गई, अब आपने दे रखा है, अब उनको इमीडिएटली अपने स्टाफ को बुलाना पड़ेगा, उन तो इसराइल भेज दिया होगा कि भाई तुम काम कर लो, लेकिन ऐसी सिचुएशन आ गई, अब उनको रिस्क होगा कि भाई वहां दिक्कत आ गई है इसराइल के अंदर, भैया भागो अपने एम्प्लॉयज को बचा के लेके आओ। तो इस तरह के रिस्क जो है, इस तरह की प्रॉब्लम जो है वो आ सकती है। नेक्स्ट है लाइसेंसिंग। यार देखो लाइसेंसिंग तो मैंने क्या कहा था आपसे कि बहुत सी टॉपिक ऐसे मिलेंगे आपको जो ऑलरेडी आप जानते हैं। क्या मतलब है लाइसेंस का, इसके बताने की जरूरत है। तो लाइसेंसिंग का मतलब यहाँ पे थोड़ा सा जो डिफरेंट है, मान लो कि कोई एक इंटरनेशनल ब्रांड कहीं पे ऑपरेट हो रहा है और अभी they are not directly in a mood कि वो खुद आकर के इन्वेस्ट करें और सब चीजों को देखे समझे, ठीक है, वो नहीं चाहते। वो ऐसे में क्या करते हैं, वो ऐसे में लाइसेंस दे देते हैं किसी एक डोमेस्टिक कंपनी को। अब ऑफ कोर्स अगर लाइसेंस दोगे तो for that you will charge a fees. Student it is different from franchise. आप फ्रेंचाइज मत समझ लेना, फ्रेंचाइज में आप उसको रॉयल्टी तो देते ही देते हो, लेकिन उसके साथ साथ सामान भी वो आपको देगा। लाइसेंसिंग में सामान वामान कुछ नहीं देगा, वो आपको केवल अपना नाम दे रहा है कि तुम मेरे नाम से जो भी प्रोडक्शन करना चाहते हो उस कंट्री में करके बेच लो, मैं तुम पे लीगली कोई केस नहीं करने आऊंगा, क्योंकि वो भी अपने नाम का एक्सपेंशन चाहता है, लेकिन वो फिलहाल ज्यादा झंझटों में नहीं पड़ना चाहता, क्योंकि उसको पता है मेरा नाम अच्छा है तो कोई भी मेरे नाम के लाइसेंस को लेना चाहेगा। तो दैट इज कॉल्ड लाइसेंसिंग। ठीक है, मैं आपको एक बात बताता हूं, आप आज ही चेक करना आदित्य बिरला फैशन।
आदित्य बिरला फैशन। आप मिंत्रा चेक करना, मिंत्रा पे एक आएगा अरविंद करके आएगा, अरविंद, मैं पूरा नाम याद नहीं आ रहा, ये आएगा मिंत्रा पे, ठीक है। इनको चेक करना, जितनी भी रैंगलर की जीन्स इंडिया में आ रही हैं, और एक और नॉटिका ये करके ऐसी कोई कंपनी है, आप देखना एक बारी मिंत्रा पे आपको दिखेगी, उसके जो भी कपड़े या जो भी चीजें आ रही हैं वो अरविंद फैशन या कुछ करके ऐसे है, इनको प्रोडक्शन की परमिशन दे रखी है उन्होंने कि चलो तुम कर लेना। Similarly Van Heusen, Peter England और एलन सोली और पेंटालून्स, ठीक है, और अब तो मैंने रिसेंटली सुना है लिवाइस भी। हमारी कंट्री में जितना भी ये सारे के सारे ब्रांड है ना स्टूडेंट, एक बार चेक करना, नाम अलग है लेकिन सारे के सारे आदित्य बिरला फैशन जो है वो इंडिया में लाइसेंस इन सारे ब्रांड का, कि इन सारे ब्रांड के जो कपड़े बनाए और बेचे जाएंगे वो आदित्य बिरला फैशन के पास। आप चेक करना, आपको समझे ना कैसे अलग हो गया, क्योंकि जब हम फ्रेंचाइजी की बात करते हैं तो फ्रेंचाइजी में वो कंपनी आ करके आपको मटेरियल और आपका सारा सामान देगी, ठीक है, आपको केवल लड़के रख के, आपको लेबर रख के, आपको स्टाफ रख के काम करवाना है। लाइसेंसिंग में ऐसा नहीं है, लाइसेंसिंग में you have to produce that on your own, right. चलो पढ़ लेते हैं जरा, तब समझा समझ आ जाएगा। Licensing is the process of transferring rights by a party, licensor, to another party, licensee, against certain payment, royalty कहते हैं। The rights could be the permission to produce the licensor product or using the licensor's brand name or patent or trademark or technology. This method helps a company to enter a market without huge investment and make their presence in the international. बात सिंपल है, ठीक है, देखो ये, ये रहेगा, हाँ, रैंगलर एंड नॉटिका ही है, तो रैंगलर और नॉटिका जो है, और जैसे यहाँ for example multinational company like Coca Cola and Mick Rosso uses licensing to expand into foreign markets, right. अब फायदे, सिंपल मेथड है कि भैया जो भी एक बड़ा इन्वेस्टर है जो करना चाहता है उसको लाइसेंस भेज दो, बात खत्म हो गई। It doesn't involve much capital investment, other method से तो कुछ है ही नहीं, आपका क्या लग रहा है, आपको तो बस जो छोटी मोटी रिसर्च है वो लगेगा। It is less risky for the licensee as he is using rights of an established company. अब यार एक बात सोचो ना, वैन हुसैन या फिर एलन सोली, पीटर इंग्लैंड, नाम ही ब्रांड है, तो अगर आप ऐसे को लाइसेंस लोगे तो आपको टेंशन नहीं होगी। लिवाइस नाम ही ब्रांड है। The licensee is able to generate more revenue from proprietary assets. देखो मैं एक चीज को मानता हूँ स्टूडेंट बहुत अच्छे से, वो फ्रेंचाइजी में आ जाएगा या इसमें भी आप समझ लो यार, अगर आपके पास कैपिटल है।
हमेशा ईगो पे नहीं लेना चाहिए, पैसा ईगो से नहीं कमाना, पैसा बुद्धि का इस्तेमाल करके कमाना है। हो सकता है तुम्हारे पास एक दो तीन चार करोड़ का कैपिटल हो और तुम बिजनेस करना चाह रहे हो, लेकिन लोग आते कहते हैं सर अपना कुछ करना है। अरे भाई तेरे को अपना क्यों करना है, तेरे को ये बता मोटिव क्या है, पैसा कमाना ना, ये अपना क्या होता है। आप ढूंढो, ऑनलाइन ढूंढो, जितने भी सेक्टर है, चाहे ऑटोमोटिव है, चाहे एजुकेशन है, चाहे फैशन है, चाहे फूड है, आप चेक करो उन सबकी फ्रेंचाइजी होती है यार। तो एक बात बताओ, अगर मुझे 50-60 लाख रुपए देके कोई बड़े ब्रांड का, जिसका मैं नाम जानता हूं, उसकी फ्रेंचाइजी मिल रही है, तो मैं वो ले लूँ ना, क्योंकि मेरे को रिस्क खत्म हो गया। एट दी एंड मैटर ये करता है भैया लाला जी कि गले में कितना पैसा आ रहा है। वो तुम अपने नाम का कोई खोल के बैठ जाओ, फूड, फूड का कोई भी खोल के बैठ जाओ बिजनेस, या फिर तुम बर्गर क्लब खोल के बैठ जाओ, पैसा आना चाहिए, बात खत्म हो गई। तो ये फायदा है। अब नुकसान क्या है, there are chances that licensee may become a competitor. क्यों? उसको जब समझ में आ जाएगा कि भैया ये पूरा धंधा होना कैसे, वो धीरे से करके क्या करेगा, अपना ही एक बहुत बड़ा ब्रांड बना लेगा। आपका नाम यूज नहीं करेगा, लेकिन उसको मार्केटिंग और दुनिया भर की चीजें तो आ गई है, तो धीरे धीरे करके आपकी चीजें समझ के अपनी चीज क्रिएट कर लेगा। लाइसेंसर डजंट हैव कंट्रोल, आपका कंट्रोल ही नहीं है, क्योंकि आपने तो लाइसेंस अपने नाम का और प्रोडक्शन का दे दिया ना उसको, बाकी प्रोडक्शन वगैरह सब कुछ तो उसको देखनी है, तो आपका कंट्रोल ही नहीं है। It requires intensive research to find a suitable, which is very मुश्किल, है ना। कैसे, किस कंपनी का लाइसेंस तो चलो एक बार को सोच लूंगा, लेकिन एक पार्टनर ढूंढना, वो कंपनी मुझसे क्या टर्न, क्या क्या मांगेगी, कैसे मांगेगी, फिर उस कंपनी का मेरे को भरोसा करना कि भाई भाई इसको दे ना दे, बहुत सारे टर्म्स है, right. Mismanagement of the rights by the licensee can tarnish. Exactly, मान लो अब आपको राइट्स तो मिल गए कि भाई ये तुम बना लो, लेकिन तुमने खराब क्वालिटी बनानी शुरू कर दी, अब उस खराब क्वालिटी से होगा क्या, जो लाइसेंसर है उसका नाम खराब, ठीक है, क्योंकि हमें इस बात से मतलब नहीं है कि आदित्य बिरला फैशन वैन हुसैन को ओन कर रहा है, हमें तो वैन हुसैन का नाम पता है, हमने वैन हुसैन की जीन्स नहीं अच्छी निकली, यार क्या जीन्स बना रहा है वैन हुसैन, इतना बड़ा ब्रांड है। तो टार्निश आदित्य बिरला फैशन नहीं हुआ, टार्निश इमेज किसकी हो गई, इमेज टार्निश हो गई वैन हुसैन की, पीटर इंग्लैंड की, या फिर एल। तो that is the idea. Hopefully ये भी बात आपको क्लियर हो गई होगी। चलो अब बात करते हैं फ्रेंचाइजिंग। तो देखो थोड़ा सा फर्क है फ्रेंचाइजिंग में और किसके अंदर, लाइसेंसिंग के अंदर। तो पहले हम फर्क की बात करते हैं, क्योंकि देखो फ्रेंचाइजी मुझे नहीं लगता कि आप में से कोई भी ऐसा स्टूडेंट है जिसको फ्रेंचाइजी के बारे में ज्यादा नहीं पता होगा, ठीक है। वो कह रहे हैं अनलाइक, अरे हाँ।
Unlike licensing includes package of rights and also involves franchisors helping the franchisee to set up their operation, which is not in the case of licensing. यही मैं आपको कह रहा था, आप KFC की फ्रेंचाइजी लोगे तो KFC आएगा, जगह को वेरीफाई करेगा, देखेगा कि भाई जगह मेरे मेरे आउटलेट के हिसाब से, खुलने के हिसाब से सारे पैरामीटर्स पे सूटेबल है या नहीं है। उसके बाद आपको पूरा इंफ्रा बनाने में मदद करेगा, क्योंकि उसको लगेगा यूनिवर्सल चाहिए। ऐसा नहीं है कि तुमने बिल्कुल बिल्कुल उसको विबग्योर बना दिया कि दुनिया भर में अलग अलग कलर के, नहीं, रेड कलर है KFC का तो रेड ही रहेगा, तो सेम पैटर्न पे फिर तुम्हारे पास जो लेबर रखेगी उनको ट्रेन भी करेगा, क्योंकि फ्रेंचाइजी दे रहा है वो। इसका मतलब है वो तुमसे एक फ्रेंचाइजी फीस लेगा, लेकिन फ्रेंचाइजी का मतलब है that you will sell something but उसी के नाम पे और उसी का प्रोडक्ट, क्योंकि फ्रेंचाइजी का मतलब ही है कि ये चीज लोगों को पसंद है, ठीक है। तो तुम ये चाहते हो कि ये चीज इस जगह पे लोगों को पसंद है, तो कुछ और आगे बढ़ के 10, 15, 20, 25 किलोमीटर दूर भी लोग इस चीज को कंज्यूम कर सके, तो सेम चीज कंज्यूम कर सके, उसके लिए आपको सेम जगह से ही सारा का सारा मतलब सेंट्रलाइज लेवल पे आउटपुट रखना पड़ेगा, ताकि सबका टेस्ट, सबकी चीजें सेम रहे। ये डिफरेंस हो गया फ्रेंचाइजी और लाइसेंस में। लाइसेंसिंग में वो आपकी मदद करने नहीं आ रहा स्टूडेंट, वो कह रहा है भैया तुमने लाइसेंस मांगा था, मैंने दे दिया, अब तुम अपने ओन पे हो। फ्रेंचाइजी के केस में वो आपके साथ पूरे एंड तक रहेगा, जब तक आप फ्रेंचाइजी लेके रखोगे तब तक वो आपके साथ ही रहने, right. So the most famous example of franchisee is McDonald's, which has expanded into various foreign markets such as China, India through French, China, India, in, in China, India, Indonesia, Vietnam, ठीक है, और दुनिया के सारे देशों में आप कहीं भी चले जाओ, you will find McDonald. Starbucks India की, मतलब इंडिया में, अच्छा स्टारबक्स जो है इंडिया में जो भी स्टारबक्स होगा उसका पूरा लाइसेंस किसको मिला हुआ है? उसका पूरा लाइसेंस मिला टाटा को। ऐसा नहीं है कि पूरी दुनिया में आ, ला, लाइसेंस टाटा को मिल गया, इंडिया में जितने भी स्टारबक्स है उन पूरे के पूरे स्टारबक्स का लाइसेंस किसके पास है? टाटा के पास, राइट। तो ये आपके पास होगी फ्रेंचाइजी। गला सूख गया, पानी पी लो तो तक आप खुद पढ़ लो। ओके, अब एडवांटेजेस क्या है? It is a low cost option for franchisor to expand into foreign market. Franchisor के तो आसानी है, तो कुछ हुआ ही नहीं, ठीक है, क्योंकि सब कुछ तो आउटलेट वगैरह ओन ऑपरेट तो सब कुछ वो करेगा, फ्रेंचाइजी करेगा, फीस भी दे देगा। With this model the franchisor has the option to expand simultaneously into various, उसको तो लगाना नहीं पैसा, जो फ्रेंचाइजर है वही पैसा लगाएंगे ना, इसलिए उसको तो कोई दिक्कत ही नहीं है, तुम जितने मर्जी जगह खुलवा लो। It is low risk option for franchisee as it is entering a market with an established business model. Franchisee के लिए भी आसान है क्योंकि भाई मैकडोनल्ड्स में एंटर कर रहा है, केएफसी खोल रहा है, पिज्जा हट खोल रहा है, तो तेरे को करना क्या है, ऑलरेडी नाम है, तेरे को तो बस आउटलेट खोलना है, लोग अपने आप ही आ जाएंगे, ठीक है। Franchisor helps the franchisee to establish its operation, ये सबसे इंपॉर्टेंट है कि वो हेल्प कर रहा है आपको, राइट, अनलाइक लाइसेंसिंग। नुकसान, the revenue of the franchiser is limited to royalty payment. कह रहा है कि जो फ्रेंचाइजर है उसके लिए वही है कि तुम्हारा धंधा कितना भी चल रहा हो उसको उतना ही मिलेगा जो रॉयल्टी से discussion. In case strategic information shared there may be chances of the franchisee turning into, वही सेम बात है कि अगर तुमने मेन की इंफॉर्मेशन शेयर कर दी कभी भी गलती से भी, तो वो तुम्हारा सबसे बिगेस्ट कॉम्पिटिटर बन जाएगा क्योंकि वो तुम्हारी सीक्रेट रेसिपी या जो भी है वो जान जाएगा। तो the franchisor has to pay percentage of its revenue to franchisor which reduces its earning, क्योंकि एक परसेंटेज देना पड़ेगा। तो the franchisor has less control over the activities of franchise. देखो मैं फ्रेंचाइजी देखकर के आपको सब कुछ कर रहा हूँ, लेकिन आप इंटरनली क्या कर रहे हो क्या नहीं कर रहे, ये चीज पे कंट्रोल करना जो आपका फ्रेंचाइजर है उसके लिए थोड़ा सा मुश्किल। तो ये हो गया फ्रेंचाइजी बिजनेस, ठीक है। चलो अब लीजिंग, लीजिंग वर्ड भी जानते हो ना, रेंट का बाप, तो रेंट के पापा जी को लीजिंग कहते हैं। वो कहते नहीं वो यार वो लीज पे ले लिया मैंने, वो लीज पे। तो लीज क्या है, मतलब आप कोई ऑलरेडी इंफ्रा या कोई चीज बना चुके हो, सब कुछ कर चुके हो, मैं बस आ रहा हूं और आपसे कह रहा हूं कि भाई मैं इसे ऑपरेट कर लेता हूं, बदले में तुम मुझे लीज पे ले लो। मैं एग्जांपल देता हूं उसका। आप मनाली वगैरह जाना, हिमाचल में, और मतलब मनाली की तरफ जाना है, उत्तराखंड की तरफ जाना, जहाँ पे रिजॉर्ट वगैरह बहुत बने हो, वहां पे अगर आप जाओगे ना, वहां पे लोग पूरे पूरे रिजॉर्ट बना के बैठे हैं, होटल बना के बैठे हैं, लीज पे दे देंगे। आपको कहेंगे कि भाई ये पूरा होटल बना बनाया है, हम नहीं चला रहे, तुम इसे लीज पे ले लो, तुम हमें साल का इतने लाख रुपए दे दो और तुम इसको चलाते रहो, तुम्हें जो करना है करते रहो, हमें इससे कोई लेना नहीं है। समझो, लाइसेंसिंग, फ्रेंचाइजिंग, लाइसेंसिंग में तुम्हें प्रोडक्शन का राइट दिया गया, नाम दिया गया, सब कुछ तुम्हें करना है, प्रॉपर्टी भी तुम्हारी, सब कुछ तुम्हारा, नाम दे देंगे तुम्हें, लेबर लाइन सब कुछ तुम्हारा। फ्रेंचाइजी में इन्वेस्टमेंट तुम्हारी है, वो तुम्हें असिस्ट कर देगा आकर के कि भाई ये करना है, ऐसे करना है, और तुम्हारा मटेरियल वगैरह उसके यहाँ से रेगुलर सप्लाई रहेगा। लीजिंग के अंदर मैंने इंफ्रा बना दिया है, मैं इंफ्रा मैं बना रहा हूं और आपको बोल रहा हूं कि भाई मैंने बना दिया रिजॉर्ट, चला तू ले, ठीक है, तो दैट इज कॉल्ड लीजिंग, ठीक है। चलो, it is a mode of entry where a foreign firm enters into contract with another company to allow it to hire its asset for a certain period of time. कि भाई हमें इतने टाइम के लिए अपना ये एसेट दे दो, हम अपना रेवेन्यू जो भी बिजनेस है करना चाहते हैं। तो there are two part involve, lessor, the owner of the asset and the lessee who hires the asset for a specified period of time.
As the asset requires huge investment leasing out is a better option, है ना? क्योंकि यार मेरे को बस करके देखना था वो धंधा कि यार पता नहीं मनाली में होटल चला पाऊंगा नहीं चला पाऊंगा, कैसा रहेगा। तो रेदर देन पूरा होटल बनाना, इंफ्रा खड़ा करना, जमीन लेना, ये करना, लीज पे ले लो एक साल की, एक साल की लीज है, एक साल चला के देख लेते हैं, अगर अच्छा रेवेन्यू कलेक्शन हो गया <clears throat> तो आगे लीज रिन्यू करा देंगे। When the leasing period comes to an end, the lessor can either return the asset, जो कि मैंने आपसे कहा, और also has the option to buy the asset from the owner. So the assets which usually lease are, are aircraft, machines, equipment, plants, etc. क्यों खरीदने हैं जब आपको लीज पे मिल सकता है? तो आप लीज पे वो मशीन्स को मंगा लो, लीज पे एयरक्राफ्ट को मंगा लो, यूज करो और आप उसको वापस दे सकते हो, राइट। फायदे, the lessee doesn't have to block his funds, funds को ब्लॉक करने की जरूरत नहीं है क्योंकि परचेज करने में फंड ब्लॉक हो जाता है। इट रिक्वायर्स लेस डॉक्यूमेंटेशन, इसमें डॉक्यूमेंटेशन भी आपका कम लगेगा, ठीक है, क्योंकि लोन नहीं लेना, कुछ भी नहीं करना, बस जाके जो लीजिंग के एग्रीमेंट है वो पूरे करने हैं। An asset which is no longer required by the lessor can be given for lease, thus generating revenue for the lessor. Required नहीं था बट फिर भी तुम्हें कोई मिल गया तो अच्छी बात है, पैसा। रेंटिंग की तरह ही है एक तरीके से समझो, लाइक लीजिंग में और रेंटिंग में फर्क इतना आ जाता है कि रेंट जनरली हम महीने महीने के हिसाब से देते हैं और लीज पे लेने में थोड़ा, क्योंकि एक ही बार में देते तो डिस्काउंट भी मिल जाता है और वो एक महीने ग्यारह महीने तेईस महीने पाँच साल जो भी तुम्हारा एग्रीमेंट हुआ है उससे पहले परेशान नहीं करें। नुकसान, on the termination of the contract the asset may be have to be transferred to the lessor, the lessee loses his right on residual value, है ना, जो बची हुई वैल्यू है, ठीक है, उसके ऊपर आपका कोई राइट नहीं बच गया, आपने उस जगह को क्रिएट कर दिया, ब्रांड बना दिया, सब कुछ कर दिया। मान लो आपकी किस्मत अच्छी नहीं थी, आपने पूरी मेहनत करके उसको खड़ा तो कर दिया और अब आपका कुछ बचा ही नहीं उसके अंदर, आपके बाद वाले आके उसे भोग लेंगे, क्या पता। तो the lessee can not make any changes in the asset without the prior approval. अब मेरे को जो बना के दे दिया गया वही बना के दे दिया गया, मैं उसमें कोई चेंज नहीं कर सकता, करना है तो अप्रूवल लेना पड़ेगा। The rentals are to be paid on a regular basis by the lessee और टू द लेसर, वो एक रेगुलर बेसिस पे भेजना करना है। चलो नेक्स्ट है जॉइंट वेंचर। भाई कॉमर्स के स्टूडेंट और जॉइंट वेंचर तो आपसे अच्छा कोई जानता ही नहीं। जॉइंट वेंचर का मतलब क्या होता है कि अब मैं इंटरनेशनल मार्केट में जाना चाह रहा हूं तो मैं किसी एग्जिस्टिंग बड़े ब्रांड के साथ उसके नाम के साथ जुड़ के, जैसे भैया थोड़े बहुत आप में से लोग बच्चों ने सुना होगा नाम सोनी एरिक्सन, इन दोनों कंपनी का क्या था, इन दोनों कंपनी का एक जॉइंट वेंचर था, ठीक है। उसके अलावा हीरो होंडा, इनका एक जॉइंट वेंचर था, ठीक है। और और अभी एक और भी तो नाम है ना, हीरो होंडा, मारुति सुजुकी।
जॉइंट वेंचर है ना। तो हम कोई काम कर रहे हैं, मैं ऑलरेडी कर रहा हूँ, वही काम मैं भी कर रहा हूँ, इंटरनेशनली भी करना चाहता हूँ, लेकिन कैसे करूँ, बहुत सारी कॉम्प्लेक्सिटीज है, बड़ा पैसा लगेगा, तो किसी और वहीं की कंपनी के साथ मिलकर के उस मार्केट में अपने प्रोडक्ट को लॉन्च कर दो। That's it, that is joint venture. तो international joint venture involves one or more foreign company partners with one or more domestic company to form a new entity, leading to a strategic alliance. The companies which are party to joint venture share the knowledge, technology and resources to develop better goods and services. It also leads to pooling of capital, reducing of financial burden. क्योंकि देखो हम दोनों साथ मिलकर काम करें तो बर्डन तो शेयर कहीं ना कहीं हो ही जाएगा ना, तो ये वो कह रहा है। Different countries have their own laws regarding international joint venture industries. वो तो देखो आप समझो ना, आप कोई भी काम करोगे तो हर काम को लेके हर एक कंट्री के अपने ही लॉज होंगे, वो आपको देखना पड़ेगा। देखो एक बहुत बेस्ट एग्जांपल दे रखा है, Tata AIG General Insurance Company Limited, Tata Group and the American International Group. तो टाटा एआईजी आप कभी सुने तो समझ जाए टाटा एआईजी क्या है। एआईजी क्या मतलब है, अमेरिकन इंटरनेशनल ग्रुप के साथ जॉइंट वेंचर है उनका, ठीक है। ICICI Prudential Life Insurance Company, ICICI Bank Limited, Indian Bank and the Fairfax Financial Holdings Limited, एक कैनेडियन कंपनी है। Aviva India, Dabur Group and a British company Aviva, जो भी है ये एलसी क्या है उनका कोई होगा तरीका, जैसे हम एलटीडी लगाते हैं तो वो लगाते होंगे प्राइवेट लिमिटेड कंपनी, शायद पीएलसी ये होगा उनका, तो ये हो गया, ठीक है। तो ये हो गया जॉइंट वेंचर। अब फायदे, it is quicker and an easier way for setting up. क्यों क्विकर क्यों है? क्योंकि ऑलरेडी एक बड़े ब्रांड के साथ आप जाके अपना नाम लेके जा रहे हो तो फाइनेंशियल रिसोर्सेज भी, क्योंकि सेम मैन सेम है ना, तो उसका भी वही काम है, आपका भी वही काम है, तो आप आसानी हो जाती है। तो the domestic counterpart is aware about the local business environment, क्योंकि आप किसी डोमेस्टिक बंदे के साथ जा रहे हो तो उसे ऑलरेडी वहां के एनवायरनमेंट के बारे में पता है, वो सब टेक्निकल पॉलिटिकल सारे मैटर जानते हैं, तो आपको रिस्क बहुत कम होगा, रिस्क शेयर्ड शेयर्ड हो जाता है। Parties also gain knowledge from each other, क्योंकि देखो आप दो लोग मिलके काम कर रहे हो तो कहीं ना कहीं वो नॉलेज जो है स्टूडेंट्स वो क्या होती है, शेयर होती है। क्योंकि यार मैं अपने एक्सपीरियंस से आपको बताऊंगा कि यार देखो ये चीज ना ऐसे ऐसे है, आप अपने एक्सपीरियंस से बताओगे यार मैंने ना ये चीज ऐसे की थी, तो वो जो हम नॉलेज शेयर करेंगे based on the sharing of knowledge, उसका भी हमें कोई ना कोई फर्क पड़ेगा, राइट। आगे it gives a strategic edge to the new entity, ये एक स्ट्रैटेजिक एज देगा एक नई एंटिटी को, एक जो नई एंटिटी बनी है उसको एक नई एज देगा। क्यों? क्योंकि एग्जिस्टिंग कंपनी के एक्सपर्टीज और ये कंपनी भी उसी चीज में एक्सपर्टीज है, इसने अलग मार्केट्स को टैप किया, इसने अलग मार्केट्स को टैप किया, जब दोनों साथ मिलकर काम करेंगे तो बहुत ज्यादा हेल्प होगा बिजनेस बढ़ाने में और कॉम्पिटिटर्स को नीचे गिराने में। आगे नुकसान, the partners may have different management philosophy. कहेगा यार हम तो ऐसे करेंगे, वो कहेगा नहीं यार हम तो ऐसे करते थे, तो वो दिक्कत है। At times a partner can leak the confidential information, वो तो देखो जब भी आप किसी से शेयर करोगे वो प्रॉब्लम है।
As many parties are involved it may lead to delay in decision making, क्योंकि अब टाटा वाले बोल रहे हैं भैया हमारा वो एआईजी ग्रुप का जो हेड है वो नहीं आया, वो आएगा तो बताएंगे, हमें तो नहीं पता है, चलो देख लेते हैं। क्योंकि मल्टीपल पार्टीज इन्वॉल्व है ना, तो इसके अंदर प्रॉब्लम किस चीज का है? इसके अंदर प्रॉब्लम है कि आपको सबके साथ मिलके डिसीजन लेना है and your decision is mutual, तो you have to wait for the concern party के पहले वो आ जाए, वो भी पर्सन आ जाए, तो हम मिल बैठ के बात करके लेंगे, डिसीजन ले लेंगे। यहाँ समय दे रखा है joint venture partner in future में, देखो वो तो चीज सब में है कि जब जब आप किसी को दोगे वो आपका धंधा समझ जाएगा, तो पूरी पॉसिबिलिटी है कि अगर वो एक बार धंधा समझ गया तो वो आपको कहीं ना कहीं डिच कर सकता है। तो ये तो ऐसा नहीं है कि ये किसी एक पर्टिकुलर का प्रॉब्लम है, ऐसा नहीं है। जितने भी हमने धंधों की बात की, जितने भी हमने बिजनेस की बात करी, हर एक बिजनेस हैज दिस इक्वल प्रॉब्लम कि कहीं से भी कोई भी चीज का नुकसान हो सकता है, राइट। नेक्स्ट है हमारे पास होली ओन्ड सब्सिडरी। तो I think wholly owned subsidiary student अब ऑलरेडी जानते हो, मुझे कोई मतलब ही नहीं है किसी से कौन क्या कर रहा है कौन क्या नहीं कर रहा। मैं जाऊंगा जी, मेरे को धंधा करना है, मैं पूरा का पूरा धंधा वहां जाऊंगा और खुद करूंगा। मैं किसी के साथ नहीं मिल रहा, किसी से मेरे को कुछ नहीं करना, मैं अपनी ही अलग से कंपनी खोलूंगा। वही जो हमने प्रीवियस लेक्चर में पढ़ा था, which was known as foreign direct investment. तो पूरा का पूरा मैं करूंगा, मुझे किसी से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है, मैं अपना धंधा खुद करूंगा। देखो लिखा हुआ है, in this mode the company decides to expand its operation by having complete ownership. मुझे कंप्लीट ओनरशिप चाहिए, मुझे नहीं जाना किसी के साथ, मुझे किसी का नाम नहीं चाहिए, मैं खुद का अपना जो है काम पूरा का पूरा करूंगा, ठीक है। Okay, the parent company does not partner with any other company to open its subsidiary. This provides complete control the parent company without any interference from one. इसमें आपको कंप्लीट कंट्रोल मिल जाता है पेरेंट कंपनी के साथ, जिसमें कोई इंटरफेरेंस आपके पास नहीं, राइट। तो ये स्टूडेंट हमारे पास हो गई होली ओन्ड सब्सिडरी। और student, as we have completed the last topic of wholly owned subsidiaries of this particular chapter, which is international introduction to business, uh, sorry, in, in, in introduction to international business, right? तो इससे हमारे पास हमारा जो फर्स्ट चैप्टर है, फर्स्ट टॉपिक जो है, ठीक है, वो हमारा कंप्लीट हो। आई जस्ट होप आप सारे लेक्चर्स को अच्छे से देख लेंगे, समझ लेंगे, ठीक है। फिर नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक के साथ, नए टॉपिक समझेंगे। तब तक आई जस्ट होप आप इनको कंप्लीट कर। Bye students, take care.